Tulsi माता जिसकी कि हम सुबह शाम रोज पूजा करते हैं, उसे शास्त्रों में लक्ष्मी का रूप माना जाता है और Tulsi भगवान विष्णु जी को बहुत ही प्रिय है। श्री हरि को जब भी भोग अर्पण किया जाता है तो उसमें Tulsi का इस्तेमाल जरूर होते हैं, क्योंकि Tulsi के बिना वो भोग स्वीकार नहीं करते। वैसे तो देखिए हम रोज ही सुबह शाम पूरा साल Tulsi की पूजा करते हैं, लेकिन कार्तिक के महीने में Tulsi की पूजा का विशेष महत्व है और कार्तिक के महीने में हम Tulsi का पूरे विधि विधान के साथ विवाह भी करते हैं। Tulsi की रोज विधि विधान के साथ पूजा करने से हमें बहुत ही पुण्य फल मिलता है। कार्तिक के महीने में देखिए हम पूरे साल से ज़्यादा Tulsi की सेवा पूजा करते हैं, लेकिन क्या Tulsi की सेवा या पूजा करने का इससे भी कोई बड़ा काम होता है तो होता है, वो होता है Tulsi की सबसे बड़ी सेवा Tulsi के ऊपर आई मंजरी को हटाना होता है। Tulsi की मंजरी Tulsi माता के सिर पर एक भार के समान होती है। Tulsi के ऊपर से ये मंजरी हटाना एक बहुत ही बड़ा पुण्य का काम माना जाता है। माना जाता है कि Tulsi के ऊपर आई इस मंजरी को हटाने वाले पर Tulsi माता बहुत ही प्रसन्न होती है और उस व्यक्ति पर Tulsi माता की विशेष कृपा होती है। Tulsi माता के सिर पर आई इस मंजरी को हमें किस दिन हटाना चाहिए? Tulsi के ऊपर आई मंजरी को एक तो देखिए हमें सूर्यास्त के बाद नहीं हटाना चाहिए और दूसरा रविवार, एकादशी और पूर्णिमा के दिन नहीं हटाना चाहिए। इन दिनों में Tulsi की मंजरी हटाने से पाप लगते हैं। बाकी आप सब दिनों में Tulsi की मंजरी हटा सकते हैं। और इस मंजरी को तोड़ने के बाद हमें शालिग्राम को अर्पित कर देना चाहिए। कार्तिक मास में Tulsi की पूजा का विशेष महत्व है। इस महीने में पूजा करने से माता लक्ष्मी और नारायण भगवान प्रसन्न होते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि कार्तिक के महीने में हमें Tulsi के ऊपर आई इस मंजरी को तोड़ना चाहिए तो या नहीं। तो देखिए हाँ, जरूर तोड़ना चाहिए, क्योंकि इससे बड़ी तो कार्तिक के महीने में Tulsi माता की कोई सेवा हो ही नहीं सकती। उम्मीद है आपको ये जानकारी की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट जरूर करें। बेल आइकॉन को दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।